नमस्कार साथियों, DIVYA GYAAN के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज एक महत्वपूर्ण खबर यहाँ पर आज के पेपर में छपी हुई है, हिंदुस्तान न्यूज़पेपर में, कि अतिथि शिक्षकों की नई भर्ती शुरू। जैसा कि आपको पता था, बहुत दिनों से इस बारे पे जो है खबर आ रही थी कि गेस्ट टीचरों की भर्ती होने वाली है, लेकिन बहुत से जो है यहाँ पर बच्चे इस पर जो है असमंजस में थे कि ये एलटी lecturer दोनों में आनी है। तो मैं आपको बता दूं, ये भर्ती शुरू होने वाली है, सिर्फ प्रवक्ता के पदों पर होने वाली है। लगभग लगभग एक हज़ार के आसपास ये पद हैं और जिलेवार भर्ती का ब्यौरा इसमें दिया गया है। तो देखिए, जिसमें चमोली में एक सौ दो पद हैं, पिथौरागढ़ में एक सौ तेरह हैं, पौड़ी में अट्ठासी हैं, अल्मोड़ा में एक सौ सत्तावन हैं, उत्तरकाशी में चौदह हैं, टिहरी में चालीस, नैनीताल में पैंतीस, चंपावत में इकचालीस, बागेश्वर में अड़सठ, रुद्रप्रयाग में छिहत्तर और देहरादून में सत्रह पदों पर यहाँ पर ये भर्ती होने वाली है। और प्रवक्ता जो है श्रेणी के ये पद हैं और सभी प्रवक्ताओं में भरेंगे। और लगभग लगभग इसमें नाइन्टी परसेंट जो सीटें हैं ये साइंस बैकग्राउंड वालों की हैं और बाकी शायद एक इंग्लिश का जो है यहाँ पर इसमें भर्ती निकलेगी जो है। तो और सबसे बड़ी बात, क्या इसमें नए लोग इसे अप्लाई कर सकते हैं? तो बिल्कुल नहीं, नए लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते हैं। दो हज़ार अठारह उन्नीस में लास्ट बार जब इसके लिए फॉर्म खोले गए थे तो उस वक्त जिन जो है अभ्यर्थियों ने इस पर यहाँ पर आवेदन किया था उन्हीं की यहाँ पर जो है मेरिट बनाई जाएगी और वही इसमें सम्मिलित हो सकेंगे। नए लोगों को इसमें सम्मिलित नहीं किया जा सकता है। अब इसमें आपको पता था कि प्रवक्ता की भर्ती आने वाली थी, फिलहाल उसका दोबारा से अधियाचन जो है लटक चुका है। इस वजह से सरकार चाह रही है कि नई जो है गेस्ट टीचरों को इसमें भरा जाए। तो बहुत अच्छा कदम तो नहीं हो सकता है बेरोज़गारों के लिए ये, क्योंकि पुराने लोगों को इसमें भरने, नए नए लोगों को मौका मिलेगा नहीं। और जो लोग प्रवक्ता भर्ती की जो है राह देख रहे थे उनके लिए भी बड़ा झटका है कि इसकी वजह से कहीं वो वाली प्रवक्ता जो, जो है नियमित पदों के लिए आती है वो कहीं लटक ना जाए, ये उनके सामने यहाँ पर स्थिति बनी हुई है। तो देखते हैं आज की खबर क्या है। राज्य के सरकारी माध्यमिक स्कूलों में विज्ञान और अंग्रेजी विषय के प्रवक्ता कैडर के रिक्त पदों को भरने के लिए अतिथि शिक्षकों की पहली सूची जारी कर दी गई। सोमवार को प्रभारी अपर निदेशक माध्यमिक डॉक्टर मुकुल कुमार सती जिलेवार मेरिट का ब्यौरा जारी करते हुए सभी सीईओ को भर्ती प्रक्रिया शुरू करने के निर्देश दिए हैं। सबसे कम सत्रह अतिथि शिक्षक की भर्ती देहरादून में होगी, जबकि सर्वाधिक एक सौ सत्तावन अतिथि शिक्षक अल्मोड़ा में यहाँ पर नियुक्त किए जाएंगे। डॉक्टर सती ने बताया कि वर्ष दो हज़ार अठारह में अतिथि शिक्षकों की भर्ती के लिए विषयवार आवेदन लिए गए थे। इन आवेदन के आधार पर तैयार की गई मेरिट लिस्ट से रसायन, भौतिक, जीव विज्ञान, गणित और अंग्रेजी के अभ्यर्थियों का चयन किया गया है। पांचों विषय के अनुसार मेरिट लिस्ट बनाते हुए सभी जिलों को भेजी गई है। सीईओ को कहा गया है कि ये चयनित अभ्यर्थी के शैक्षिक व अन्य जरूरी दस्तावेजों को सत्यापन कराने की कार्रवाई शुरू करें।
एक हफ्ते के भीतर सभी चयनित अतिथि शिक्षकों को नियुक्ति दी जानी है। तो बहुत तेज़ी से इसमें काम हो रहा है। तो लगभग लगभग एक हज़ार से थोड़ा कम इसमें पद हैं और एक हफ्ते के अंदर इन्हें ज्वाइनिंग देने की इन्होंने बात की है। मालूम है कि गणित में 98, भौतिक में 188, रसायन में 138, जीव विज्ञान में 128 और अंग्रेजी में 199 अतिथि शिक्षक प्रवक्ता की नियुक्ति होनी है। तो अपने आप में ये जो एक खबर है कुछ अभ्यर्थियों के लिए तो जो है जिनकी हो सकता है एलटी की बहुत अच्छी तैयारी नहीं चल, एलटी की तैयारी अच्छी नहीं चल रही है, प्रवक्ता की तैयारी नहीं चल रही है और उनको अगर जॉब की इमीडिएट और जो है अचानक अगर उनको ज़रूरत है तो उनके लिए तो ये सही हो सकता है। लेकिन वो व्यक्ति जो मेहनत से अपनी तैयारियां कर रहे हैं, प्रवक्ता भर्ती की राह देख रहे हैं, उनके लिए बहुत बड़ा यहाँ पर झटका देखने को मिलेगा, क्योंकि इस वजह से क्या पता हो सकता है प्रवक्ता भर्ती भी धीरे धीरे पीछे की ओर जाए, क्योंकि अभी अचानक आने वाली थी, एलटी से पहले आने की उसकी बात हो रही थी, एलटी का एग्जाम होने वाला है, अभी तक जो है प्रवक्ता की जो नियमित भर्ती है उसका जो है कहीं नामो निशान नहीं है। उसके स्थान पर यहाँ पर अतिथि शिक्षकों की नई भर्ती शुरू करने के यहाँ पर निर्देश जारी हो गए हैं। अगले एक हफ्ते के अंदर इनकी ज्वाइनिंग भी हो जाएगी। तो सवाल ये उठता है कि प्रवक्ता के जो लगभग लगभग 700 पदों पर जो भर्ती होने वाली है वो भर्ती कब होगी? तो इसका सबसे बढ़िया तरीका ये हो सकता था कि सभी लोग इस भर्ती का विरोध करते। ये भर्ती अगर रुकेगी तो सरकार का ध्यान जरूर ही जो भर्ती लटकी हुई है 700 के आसपास पदों पर, उस भर्ती का जो है जल्दी से विज्ञापन जारी हो सकता है, वरना तो ये भर्ती जो है अपने आप में एक जो है लटकने का काम ही इसका हो सकता है, क्योंकि ये 2000 पुराने अभ्यर्थी इसमें सम्मिलित होने वाले हैं, नए अभ्यर्थियों को इसमें मौका नहीं मिलना है। जो 2018 के बाद जिन्होंने जो है बीएड किया हुआ है, उन्होंने जो है पीजी किया हुआ है अपने सब्जेक्ट्स में, तो उनको तो मौका मिलना नहीं है, पुराने अभ्यर्थियों को ही मौका मिलना है, नए लोगों को मौका मिलना नहीं है। तो ये एक तरीके से नाइंसाफ़ी है। तो लोगों को, अभ्यर्थियों को इस पर आवाज़ उठानी चाहिए, इसका विरोध करना चाहिए और नई भर्ती आए ज़्यादा से ज़्यादा। अगर 700 पद होते, हज़ार पद ये थे, तो 1500-1700 पदों पर आराम से अभी जो है यहाँ पर प्रवक्ता की भर्ती आ सकती थी। लेकिन सरकार ने क्या कर दिया, हज़ार पदों को गेस्ट से भर दिया है और आने वाले 3-4 महीनों में हो सकता है कि वो उसके बाद नई भर्ती निकाले, वो भी 700 पदों पर, तो जिसका नुकसान यहाँ पर पढ़े लिखे बेरोजगारों को होगा। जिस, जैसा कि आपको पता है लेक्चर, lecturer फॉर्म भरने वालों की संख्या में लगभग लगभग 1 लाख के आसपास लोग हो चुके हैं और सिर्फ पद आते हैं 600-700, तो वो ऊँट के मुंह में जीरा का काम करता है। तो इसलिए इस भर्ती का अपने आप में जो है विरोध होना चाहिए चाहिए और नई भर्ती जो नियमित पदों पर आती है उसके लिए आवाज़ उठाना चाहिए और उसके लिए काम करना चाहिए। तो ये खबर जो है सीधा सीधा प्रभावित करती है, इसलिए हमने आपको इस खबर के बारे में बताया। तो मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।